Hello everyone, welcome to ROOPA.RANDEV Smart Art. आज लेकर आए हैं एक बहुत ही डिलीशियस सीजनल चटनी, एक ऐसी रेसिपी जो ना सिर्फ टेस्टी है बल्कि बहुत ही बेनिफिशियल है। अमरूद की चटनी, अमरूद जो कि डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, इसी के साथ सीजनल फ्रूट है। तो चलिए बनाते हैं अमरूद की चटनी। सीजनल Guava Chutney या अमरूद की चटनी के लिए हमने लिए हैं बढ़िया क्वालिटी के दो अमरूद, दो हरी मिर्च, एक नींबू, एक इंच का टुकड़ा अदरक का, ढेर सारा हरा धनिया और उससे थोड़ा कम हमने लिया है पुदीना, आधा चम्मच काला नमक, एक चम्मच या फिर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग साधारण नमक और एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। बस थोड़े से इंग्रेडिएंट्स। अब जो बढ़िया क्वालिटी के हमने अमरूद लिए हैं उसे हमने कट कर लेना है और इसे काटने के साथ ही, बस अमरूद को काटने के साथ ही हमने इसमें से जो सीड्स हैं उन्हें हमने अलग कर देना है। अब लेंगे एक मिक्सर जार और उसके अंदर डालेंगे अमरूद जिसमें से हमने सीड्स अलग कर लिए हैं। इसी के साथ बाकी इंग्रेडिएंट्स जिसमें अदरक है, हरी मिर्ची, ढेर सारा हरा धनिया और पुदीना की पत्तियाँ। और जो मसाले हमने लिए थे, साधारण नमक, काला नमक, भुना जीरा पाउडर और ब्लैक पेपर, काली मिर्ची और इसके साथ ही एक लेमन का जूस। इसी के साथ स्मूथ वर्किंग के लिए थोड़ा सा पानी। मिक्सर जार को करेंगे बंद और करेंगे इसे ग्राइंड। अच्छे से ब्लेंड हो जाने के बाद वाह, बहुत ही ब्यूटीफुल कलर और चटनी तैयार है सर्व करने के लिए। तो इस यमीएस्ट डिलीशियस सी चटनी को सर्व कीजिए पूरी पराठे या चपाती के साथ। बनाइए, खाइए और खिलाइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।